नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo के नए वीडियो में। दोस्तों, हमने लास्ट कुछ एक हफ्ते की अगर हम बात करें तो एक फॉल आते हुए देखा मार्केट के अंदर। निफ्टी फिर भी थोड़ा सा होल्ड कर रहा है। अगर हम बाकी इंडाइसिस देखें या बाकी मिड या स्मॉल कैप का एक जो स्टॉक्स है उनको अगर हम देखें तो वहाँ पे गिरावट ज़्यादा देखी गई पिछले हफ्ते। तो इस हफ्ते अगर मैं निफ्टी की बात करूँ तो ये एक राइजिंग चैनल का ब्रेकडाउन के फॉर्मेशन में है। अभी अभी थोड़ा सा जो बायसनेस है वो टूवर्ड नेगेटिव साइड हो जाएगा, क्योंकि ये ब्रेकडाउन के बाद रीटेस्ट हुआ निफ्टी के अंदर और रीटेस्ट के बाद फिर से एक नीचे जाने की कोशिश है मार्केट के अंदर। अभी इंपॉर्टेंट लेवल 21,850 रहेगा, काफ़ी दो तीन वीडियो से हम बोल रहे हैं। अभी मंडे के लिए मैं बता देता हूँ और हफ्ते के लिए भी मैं बता देता हूँ क्या कर सकते हैं। तो मंडे के लिए मेरे हिसाब से 21,850 अगर ब्रीच होगा तो एक बार 21,650 टू 700 ये जो लेवल है 21,700 और 21,650 ये लेवल ओपन हो जाएंगे। और आने वाले हफ्ते के लिए अगर यहाँ पे फॉल कंटिन्यू होती है तो आप जो ये चैनल का टारगेट देखेंगे लगभग वो एक बार अटेम्प्ट होगा। तो मेरे हिसाब से ट्वेंटी वन पाँच सौ या फिर ट्वेंटी वन चार सौ ये दो लेवल हमें फिर देखने मिल सकते हैं पूरे हफ्ते में अगर कमजोरी बनती है तो। अब बायस जो है वो टूवर्ड माइनर नेगेटिव हो गया है निफ्टी में। मिड एंड स्मॉल कैप में ज़्यादा फॉल है, हम देख सकते हैं यहाँ पे जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल था उसका ब्रेकडाउन हुआ 90% तक के उसके जो इनिशियल पैटर्न बेस्ड लेवल है वहाँ तक पहुँचने की कोशिश भी हुई। अब देखिए क्या हुआ है, मिड कैप की अगर मैं बात करूं तो मिड कैप ने अपने जो फॉल के बाद का एक जो पुल बैक था ग्रीन कैंडल उसके हाई के ऊपर जाने की कोशिश की थी on last trading session, on Friday trading session. जबकि निफ्टी की अगर मैं बात करूं तो निफ्टी ने कोशिश नहीं की। जो निफ्टी का ये जो पुल बैक था इस हाई के ऊपर जाने की कोशिश जरा भी नहीं थी। अभी ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि डाउ जो है अब वो वीक होना स्टार्ट हो गया है। लास्ट के दो दिन के अंदर हमें आधा आधा परसेंट कट देखने मिला है फ्रॉम दी क्लोज. अब इसमें एक H N S pattern type formation बन गई है डाउ के अंदर, ओके। अब इसमें इसका ब्रेकडाउन इस ट्रेंड लाइन पे हो जाएगा। तो अगर यहाँ पे अगर कोई ब्रेकडाउन होता है, क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप में करेक्शन आ गई है, लार्ज कैप में अभी आना बाकी है, तो हो सकता है लार्ज कैप भी करेक्ट हो जाए। और अगर लार्ज कैप करेक्ट हो जाए तो mid and small cap sideways to minor negative फिर से वो जाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो ओवरऑल माइनर नेगेटिव टोन के साथ वीक की शुरुआत होगी। अब डाउ के अंदर कुछ रिवर्सल आ जाए तो अलग बात है, अदरवाइज डाउ अगर ब्रीच करता है तो इश्यू हो सकता है। और ये डाउ वीक होने की जो मेजर इंडिकेशन है वो बॉन्ड यील्ड से आ रही है। बॉन्ड यील्ड लगातार पिछले पांच दिनों के अंदर एक शार्प रिवर्सल देता हुआ ऊपर आया है। इसका मतलब अब जो वेनसडे को रेट रेट डिसीजन है फेड यूएस के अंदर जो फेड का रेट डिसीजन आता है, ये वेनसडे के रात को डेटा आएगा जो थर्सडे को हमारे मार्केट को इम्पैक्ट करेगा। अब इन्फ्लेशन भी थोड़ा हाई आया है, मोर देन एक्सपेक्टेड आया है, क्रूड ने भी नया ब्रेकआउट दिया है, तो अभी कमेंट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ऐसा अनुमान है कि अगर आप मीडिया रिपोर्ट्स पढ़ेंगे तो जून के आसपास से पहला रेट कट आएगा। अगर वो रेट कट थोड़ा डिले होता है तो मार्केट उसको ऐसा नेगेटिव ही लेगा। अभी ये सब आगे आने वाले हफ्ते के मिड में ये सब एक्शन होगा। हमें क्या करना चाहिए अभी फिलहाल फिलहाल थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए। और अपसाइड में मेरे को एक ही काउंटर दिखा है जो कि पूरे मार्केट के अगेंस्ट निफ्टी के अंदर काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग परफॉर्म कर रहा है, लेकिन उसी समय अगर मेरा वीकली व्यू नहीं है, मेरा डेली व्यू है, तो मेरे डेली पे तो थोड़ा बेरिश माइनर नेगेटिव बायस बना बना रहेगा। अभी मैं अगर डॉलर इंडेक्स की बात करूं तो यहाँ पे भी एक रिवर्सल है, जस्ट लाइक बॉन्ड यील्ड, जैसे बॉन्ड यील्ड के अंदर शार्प रिवर्सल है, डॉलर इंडेक्स भी रिवर्सल दे रहा है। ब्रेंट की बात करें तो ब्रेंट का ब्रेकआउट हो गया है क्लियर कट। अब ये ब्रेंट के ब्रेकआउट में कहाँ तक जाएगा, ऐसा लग रहा है कि एक बार 90 टू 95 तक एक बार पुश हो सकता है। काफ़ी टाइम बाद इतना बड़ा ब्रेकआउट देखने मिला है ब्रेंट के अंदर। अभी दोस्तों ओवरऑल निफ्टी पे तो मैंने आपको बता दिया लेवल नीचे के 850 टूटेगा तो बेरिश हो जाएगा, लगभग 150 पॉइंट नीचे ही है 850 का लेवल। ऊपर के साइड सर कौन सा लेवल है जिस पे फोकस करना चाहिए? अगर दोस्तों ऊपर 22,225 के ऊपर निकलता है, इसको अगर आपको सेफ प्ले करना है तो 22,250 के ऊपर निकलता है तो एक अटेम्प्ट बन सकता है। हालांकि अब अगर हम देखते हैं मार्केट क्या करता था, प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर जाता था, थोड़े टाइम कंसोलिडेट देके नीचे आता था, फिर प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर कंसोलिडेट करके अब फिर नीचे आया। अब लोगों को लगेगा कि सर ये फिर रिवर्सल दे सकता है क्या, लेकिन जिस हिसाब से मैक्रो डेवलप हो रहा है अभी उसमें प्रोबेबिलिटी कम हो रही है ऊपर जाने की। अब स्टॉक पे क्या करें ये तो हम समझ गए निफ्टी पे। बैंक निफ्टी पे क्विकली बता देता हूँ। देखो बैंक निफ्टी पे ये ट्रेंड लाइन ब्रीच हो गई और डोजी कैंडल बन गई ट्रेंड लाइन पे। डोजी कैंडल का लो काफी इंपॉर्टेंट है, 46,300 के नीचे जाएगा तो 46 और 45,500 के लेवल ओपन होंगे। हमको ऐसा लग रहा था कि जिस दिन ये ट्रेंड लाइन टूटेगी उसी दिन लेवल ओपन हो जाएंगे, 46 तक आना चाहिए, लेकिन 46,300 तक ही आया और डोजी बना दी इसने। ओके, जहां पे गैप डाउन खुला वहीं गैप डाउन क्लोज, मतलब वहीं क्लोज हो गया। तो इस चीज पे हमको फोकस करना होगा। अब दोस्तों स्टॉक की बात करते हैं। स्टॉक के अंदर एक पॉजिटिव, एक पॉजिटिव chart study, एक नेगेटिव chart study, दोनों स्टडी करेंगे। पॉजिटिव chart स्टडी उसी लिए, उसके लिए करेंगे जिसमें वीकली व्यू अगर हमको देखना होगा तो। अगर मैं वीकली व्यू की बात करूं यहाँ पे तो भारती एयरटेल का चार्ट निकल के आता है। अब इसका मैं अगर वीकली चार्ट लगाऊं तो इसके अंदर आपको एक क्लियरली वीकली चार्ट के अंदर एक अपसाइड मूव, 3 से 4 हफ्ता साइडवेज, तो डेली चार्ट पे आपको फ्लैग दिखेगा। वीकली चार्ट में आपको एक माइनर ये दिखेगा, माइनर एक साइडवेज जोन और यहाँ पे एक बेसिंग पैटर्न का ब्रेकआउट नजर आएगा। पहले एक हल्का ब्रेकआउट हुआ, फिर नीचे गया, डिप हुई मार्केट के करेक्शन के साथ, अब फिर ब्रेकआउट दे रहा है। तो अब के टाइम ये अगर निकलेगा 1225 के ऊपर तो मेरे हिसाब से इसमें मूव दिखनी चाहिए। लेकिन क्योंकि ब्रॉडर मार्केट थोड़ा अ, अभी एक बार कॉशियस है, ब्रॉडर मार्केट के अंदर थोड़ा वीकनेस के बायस बने हुए हैं लोगों के, तो इस वजह से इसके अंदर डायरेक्ट जाने के बदले स्प्रेड के थ्रू काम किया जा सकता है, जहाँ पे एक आउट परफॉर्मिंग स्टॉक के अंदर थोड़ी सेफ्टी भी मिली रहेगी। तो ये एफ एन ओ का काउंटर है वीक के हिसाब से, अगले हफ्ते के हिसाब से अच्छा लग रहा है, लेकिन नॉट डायरेक्ट, इसके अंदर कुछ थोड़ा स्ट्रेटेजी क्रिएट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा ऑन दी हायर साइड। अभी मैंने आपको इसका वीकली चार्ट बताया, वीकली चार्ट पे क्लियर कट ब्रेकआउट का कंफर्मेशन है इसके अंदर। इस तरीके से इसके अंदर एक फ्लैग स्ट्रक्चर है जो डेली में आपको अच्छा दिखेगा, वीकली के अंदर तीन चार हफ्ता ही है, इसलिए मैं आपको ऐसा बता रहा हूँ। एक क्लियर स्विंग साइडवेज, एक अपसाइड ब्रेकआउट, ओके, और ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर क्लोज जिस वीक में जिसमें कार्नेज था मिड एंड स्मॉल कैप के अंदर, तो स्ट्रॉन्ग काउंटर दिख रहा है। लेट अस सी आगे क्या होता है इसमें, फिलहाल तो स्ट्रेंथ बनी हुई है। अब वीक काउंटर क्या है, तो वीक काउंटर मैंने देखा कि वीक तो अब काफी सारे पीएसयू काउंटर वीक हो गए हैं, लेकिन टोरेंट फार्मा ये एक एक्चुअली स्ट्रॉन्ग काउंटर था जिसने ब्रेकआउट भी दिया। सीधे यहाँ पे एक ब्रेकआउट का अटेम्प्ट भी था। इस तरीके से आप एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट देखोगे, लेकिन फिर वो होल्ड नहीं कर पाया अपने लेवल तक, हायर लेवल तक जा नहीं पाया, और अभी एक ब्रेकडाउन की पॉसिबिलिटी दिखा रहा है। तो मेरे हिसाब से 22 जो इसका ये हल्का सा जो स्विंग लो बनता है twenty five, sorry, twenty five seventy, twenty five seventy के नीचे जाएगा तो मेरे हिसाब से ब्रेकडाउन होना चाहिए। और 2500 का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट है फर्स्ट, और सेकंड आप अगर देखोगे तो इसके जो स्विंग लो है यहाँ पे वहां तक का एक अटेम्प्ट लगा सकता है। इन 2500 तक का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट तक का व्यू तो डेफिनेटली रहेगा। इसी वजह से आने वाले एक से दो दिन का अगर हम देखें मार्केट, अगर हमारा माइनर नेगेटिव बायस है तो उस हिसाब से मैं टोरेंट फार्मा पे थोड़ा ज़्यादा इसके अंदर डाउन साइड chart study पे व्यू बनाना चाहूँगा। अभी भारती एयरटेल जो है वो वीकली के हिसाब से है और टोरेंट फार्मा जो है वो आने वाले मंडे ट्यूसडे दो से तीन दिन के अंदर हम देख सकते हैं उस पर कैसी पैटर्न डेवलप होगी। अब दोस्तों ये दो स्टॉक हैं, ये दोनों स्टॉक के अंदर जो परफॉर्मेंस थी, आउट परफॉर्मेंस थी, एक में भारती ने आउट परफॉर्मेंस के साथ स्ट्रॉन्ग क्लोज दिया, एक ने टोरेंट फार्मा के अंदर अपनी आउट परफॉर्मेंस जो थी वो थोड़ी कमज़ोर कर दी, मतलब वो अभी उसने खो दी। ओके, एक और अनाउंसमेंट मैं बता देता हूँ, जैसे मैं बोल रहा था कि अप्रैल का जो ऑप्शन के अंदर हम जो मेंटरशिप कंडक्ट करते हैं वो फिर से ओपन होगी, तो लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप चाहिए तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो जरूर लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.